स्वागत है स्टूडेंट आप सबका। आज की जो वीडियो स्पेशल होने वाली है वो उनके लिए है जो गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट्स हैं, जिनका सपना है सरकारी नौकरी पाना, जो तैयारी कर रहे हैं डिफरेंट जॉब्स के लिए या फिर अवेटेड है। तो आज आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेके आ चुका हूँ जो नोटिफिकेशन जारी किया है रेलवे ने। रेलवे की जॉब्स भाई सबसे अच्छी मानी जाती है। रीज़न उसके कि आपको आपकी फैमिली को जब तक आपकी जॉब है आपको घूमने के लिए फ्री मिलता है, पास मिल जाता है। आपको यहाँ पर दीपावली का बहत्तर दिन की सैलरी का बोनस मिलता है। शिफ्ट अलग अलग शिफ्ट में आपकी ड्यूटी रहती है, प्लस बहुत सारे अलाउंसेज आपको मिलते हैं। सेंट्रल की जॉब है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। प्लस यहाँ पे आपको ज़्यादा मतलब एग्ज़ाम्स की बात करें तो एक ही एग्ज़ाम्स होता है, कोई ऐसा नहीं है प्री हो रहा है, मेन हो रहा है और कोई टेंशन है। फिर उसके बाद जो है आपका यहाँ पर कुछ पोस्ट में तो इंटरव्यू भी ख़त्म है, कुछ पोस्ट में इंटरव्यू है। सबसे बड़ी बात है कि वैकेंसीज जब निकलती हैं बल्क में, और अभी आरआरबी ने यानी कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने, जी हाँ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने नोटिफिकेशन जारी किए हैं दो दो। पहला नोटिफिकेशन है, दूसरा नोटिस है। नोटिफिकेशन में बताया है कौन कौन सी वैकेंसीज अब आ रही हैं, कब कब आएंगी उनका नोटिफिकेशन। दूसरा कि ये कि भाई जोनल उन्होंने बांटे हैं। आपको पता है कि इंडिया के अंदर अलग अलग जोन होते हैं रेलवे के, तो एग्ज़ाम्स कंडक्ट कराते हैं। जैसे आपको पता होगा किसी स्टेट के कोई एग्ज़ाम हुआ आईटीआई के या पीसीएस के या कोई और, तो वो किसी कंपनी को या किसी बोर्ड को कॉन्टैक्ट देते हैं कि भाई तुम ये कंडक्ट कराओगे। जैसे बैंक एग्ज़ाम कौन कंडक्ट कराता है, आईबीपीएस। ऐसे ही रेलवे अपने एग्ज़ाम्स जो है अलग अलग जोन को बांट देता है हर एक एग्ज़ाम को, ताकि एग्ज़ाम्स बढ़िया तरीके से कंडक्ट किए जा सके। तो सबसे पहले आपके सामने ये वो एक नोटिस है जो जारी किया था रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने, आरआरबी ने, जिसमें कुछ वैकेंसीज का जिक्र किया गया, जैसे जो जो वैकेंसी कब कब आएंगी। तो जो स्टूडेंट अभी से तैयारी कर लेंगे समझ के इस वीडियो को, तो भाई आप टारगेट बना सकते हो उस जॉब के रिगार्डिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। अगर आप जो मैं आज जॉब बताने वाला हूँ जो आने वाली है इसी साल में, अगर आप कहोगे उस पर एक डिटेल वीडियो बना दो सर, बुक्स बता दो, कैसे तैयारी करें, क्या क्या सिलेबस रहेगा, सैलरी कितनी मिलेगी, तो उस पर भी मैं एक वीडियो आपके लिए बना दूंगा, बट उसके लिए कमेंट मुझे मैक्सिमम चाहिए। Let's see. सबसे पहले उन्होंने बताया कैलेंडर जारी किया है, एक तरह से एनुअल कैलेंडर। ये इसके बाद एक और नोटिस है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। जनवरी से मार्च में, जनवरी से मार्च, अब देखो जनवरी चला गया, फरवरी चला गया, मार्च, मार्च में इसका नोटिफिकेशन तो जारी भी हो चुका है। एएलपी जो है, जी हाँ, आप इसे लोको पायलट बोल सकते हैं आप, जो लोको पायलट की वैकेंसी है जिसके लिए आपका पास आईटीआई होना चाहिए, ठीक है ना। लोको पायलट के लिए ऐसे ही कोई नहीं जा सकता, पर्टिकुलर आप उस स्ट्रीम से हो तो आप जा सकते हो, जिसे हम कहीं ना कहीं रेल का ड्राइवर भी कहते हैं, ठीक है, आपकी आम भाषा में। इसकी वैकेंसी उसके बाद अप्रैल से जून में टेक्नीशियंस की वैकेंसी निकलेगी।
और जिसके लिए आप कॉमर्स वाले बच्चे अवेट करते हो कि भाई रेलवे में वैकेंसी कब निकलेगी, वो है नॉन टेक वैकेंसी, जिसे हम एनटीपीसी कह देते हैं, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज, इसकी फुल फॉर्म है। यहाँ पर जुलाई से सितंबर के बीच में आउट होगी, ठीक है, जुलाई से सितंबर में। ये मान के चलिए 15 से 20 जुलाई के आसपास भी जारी हो सकती है या 1 सितंबर को। तो 15 से 20 जुलाई में सितंबर के बीच इनका नोटिफिकेशन, डेट अप्लाई का सब सिस्टम रहने वाला है। एग्ज़ाम नहीं बताए हैं, अराउंड मान के चलो जैसे ही आपके फॉर्म भरे जाते हैं 2 महीने बाद एग्ज़ाम्स हो जाएंगे। और बाकी देखो इलेक्शंस के ऊपर भी है, इस बीच इलेक्शंस भी फटाफट से निपट जाएंगे, रिजल्ट आउट हो जाएगा। तो इसी साल के एंड तक, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक आप एग्ज़ाम मान के चलो। तो अभी से आप तैयारी करते हो तो आपको 6 7 8 महीने आराम से मिल जाते हैं अगर आप चाहो तो। इसलिए कह रहा हूँ एनटीपीसी में तैयारी कर सकते हो। डिफरेंट लेवल 4 5 6, लेवल 2 3, इन सब के लिए ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट। आपको पता होगा एनटीपीसी की आफ्टर ट्वेल्थ वाली वैकेंसीज भी निकलती हैं, आफ्टर ग्रेजुएशन वाली भी निकलती हैं। इनमें कोई भी अप्लाई कर सकता है। इसमें स्टेशन मास्टर हो गया, इनमें आपका लाइनमैन हो गया है ना, और स्टोर कीपर हो गया, बहुत सारी वैकेंसीज होती हैं, उनमें आप जाके एनरोल कर सकते हो। अभी अलग आ गया। उसके अलावा जूनियर इंजीनियर, पैरामेडिकल कैटेगरी ये अलग है, ये भी सब जुलाई सितंबर में आ जाएंगे। अक्टूबर से दिसंबर के बीच में लेवल 1 जो आपका मिनिस्ट्रल एंड ये आइसोलेटेड कैटेगरी है उसकी वैकेंसी निकलने वाली है। तो ये जारी किया था फरवरी में, लेकिन अभी क्या जारी हुआ है कि भाई ये आप समझ लो, आपको मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी मैं गवर्नमेंट जॉब्स की वीडियोस रेगुलर दे रहा हूँ आप सभी को। तो वैकेंसीज आएंगी, एकदम से आएंगी, मैं तभी बताऊंगा। बहुत सारे बच्चे तैयारी करने का टाइम भी नहीं मिलेगा। अगर मैं अभी आपको बता दूं कि भाई जुलाई एंड में फॉर्म भरे जाएंगे, अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम होगा, तो आप अभी से तैयारी कर सकते हो, बुक्स ला सकते हो, कोचिंग ले सकते हो, नोट्स बना सकते हो और टारगेट बना के स्टडी कर सकते हो। दोनों की कर सकते हो, ट्वेल्थ पास आउट वाली भी और ग्रेजुएशन वाली भी अगर आप एलिजिबल हो। ये तो एक नोटिस हुआ जिसमें मैंने बताया आपको। अब इसके अलावा जो अभी एक नोटिस जारी किया है 10 अप्रैल को, आज है 12 अप्रैल में वीडियो बना रहा हूँ। रेलवे बोर्ड जो है आपका ministry of railway government of India की तरफ से एक नोटिस जारी हुआ है। वो नोटिस जारी किसको किया है उन्होंने? अलग अलग जोनल हेड्स को किया है। जोन समझते हो, रेलवे के भी जोन होते हैं, जैसे पटना, भोपाल, गुवाहाटी, अहमदाबाद, ये जोन बना रखे हैं। तो अब इतने सारे एग्जाम्स हैं इस साल भाई, एनटीपीसी का भी है, लोको पायलट का भी है, ग्रुप अलग अलग ग्रुप का भी है, लेवल 1 का भी है, है ना, पैरामेडिकल्स का भी है। तो उसके लिए क्या करेंगे? उसके लिए उन्होंने क्या किया, अलग अलग जोन को जिम्मेदारी दे दी कि तुम ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराओगे। तो आप कौन कंडक्ट कराएगा, जिसके लिए देखो सबसे पहले एनटीपीसी का जो ग्रेजुएशन वाला एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराएगा अहमदाबाद रेलवे बोर्ड। जो अंडर ग्रेजुएशन वाला एग्ज़ाम है ट्वेल्थ वाला, वो कंडक्ट भी यही कराएगा। तो आप अगर तैयारी कर रहे हो एनटीपीसी की तो आप आरआरबी अहमदाबाद को मतलब वहाँ से आप फॉर्म भर सकते हो, तो उनकी साइट पे आप विजिट कर सकते हो, ठीक है। पैरामेडिकल के लिए आरआरबी पटना, लेवल वन के लिए आरआरबी भोपाल और आइसोलेटेड कैटेगरी के लिए आरआरबी गुवाहाटी, ठीक है जी। अब ये तो होगी। अब एनटीपीसी के लिए डेट की बात कर लेते हैं। ये देखो एनटीपीसी के लिए जो वैकेंसी की बात करें, वैकेंसी असेसमेंट अप टू मतलब जो है यहाँ पर ये कंप्लीट कर लेंगे 2025 जून तक, ठीक है। वैकेंसी का जो असेसमेंट रहेगा अप्रैल मई में और अप्रूवल मई जून में और जून 2024 में प्रपोजल आ जाएगा। उसके बाद मतलब ये तुम्हारी भाषा की बात नहीं है, इन शॉर्ट कहे तो ये उनके लिए बात बता रखी है जो जोनल हेड है। फिलहाल इन शॉर्ट मैं आपको वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, वीडियो कहीं ख़त्म करते हैं ये बताकर कि भाई वैकेंसी आ रही है, तैयारी कर लो। दस तरह की वैकेंसीज पे ना जाकर एक को टारगेट बनाओ। कुछ बच्चे क्या करते हैं, बैंक की वैकेंसी निकली, गौरव सर ने वीडियो डाली, किसी और यूट्यूबर ने डाली, देखा फॉर्म भर दिए, देखा कि भाई किसी डिपार्टमेंट में निकली हुई है, फॉर्म भर दिए, रेलवे में आई हुई है, भर दिए, एसएससी में निकली हुई है, सीएचएसएल वही भर दिए। ऐसे कभी गवर्नमेंट जॉब नहीं है मिलने की। दो चार साल बाद हार के बैठ जाओगे, कोई प्राइवेट नौकरी पे चले जाओगे। अगर अभी एक जॉब का टारगेट बना लो, चाहे एनटीपीसी बना लो, चाहे एसएससी सीएचएसएल बना लो, चाहे बैंक क्लर्क बना लो, पीओ बना लो, या अकाउंटेंट की बना लो, या कोई और पीसीएस लाइक यूपीएससी, उसको आप टारगेट बना के स्टडी करो। एक साल बहुत है किसी भी एग्जाम्स की तैयारी के लिए। अगर मैं यूपीएससी को छोड़ दूँ, कंडक्ट कर मतलब आप इजीली उसे क्लियर कर सकते हो। तो अगर आपका क्या कहना है इस बारे में ज़रूर से बताना, और आपको भी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, और किस पर डिटेल वीडियो चाहिए, क्या एनटीपीसी पर ही चाहिए होंगी मुझे पता है, तो कमेंट कर देना। I will make it for you. Thank you so much.